ये देखो, ये एजेंडा है, इधर देखो ये एजेंडा, ये देखो एजेंडा, देखो एजेंडा, देखो ये देखो ये एजेंडा है। इसको कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका नहीं है, पूरा बांस है। खुद मीडिया वाले हैं और अगर कोई धर्म के लिए बोल रहा है तो उसको आकर ये छेड़ रहे हैं।
बेरोजगार है, बेरोजगार आदमी है ये।
बेरोजगार है। इधर आओ, ओए, इधर आओ, आ मुन्नी बदनाम हुई, इधर आओ, ये ले, ये ले, ये ये हमें रोजगार देगा। ये Ram Mandir के बाहर जूते चप्पल साफ करता हुआ दिखा दूंगा इसको। ये दस जनपद से ये रोज Sonia Gandhi जी के पास जाता है, उनके पैर छूता है और Rahul Gandhi से
दीपक जी, कैसे देख रहे हैं इस पूरे प्रकरण को? क्योंकि इंडिया अलायंस बनाने की शुरुआत बिहार से Nitish Kumar, और Nitish Kumar तो पर्दे के आगे थे, पर्दे के पीछे लल्लन सिंह ने किया था।
देखिए पत्रकार महोदय, जय श्री राम, जय हिंद और जय बिहार। जेल का ताला टूट गया है और मनीष कश्यप अब मनीष कश्यप के बाहर आने के बाद जो है ना, अब इनकी लुपलुपानी शुरू हो गई है।
छूट गया है।
लुपलुपाना समझते हो? एक तो लालटेन लुपलुपाती है लालू की, एक मोमबत्ती लुपलुपाती है, एक अगरबत्ती लुपलुपाती है, अब Nitish Kumar की लुपलुपा रही है। ये वही व्यक्ति है ना जो विधानसभा में बोला था पानी छोड़ो, जो कह रहा था अंगड़ाई या मैं लेती हूँ जोर जोर से, ये वही है ना। सूबे का एक बिहार का जहाँ पर शिक्षित लोगों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, वहाँ का बच्चा क्या देखेगा कि मुख्यमंत्री जो है वो ये कह रहा है पानी कैसे निकालते हैं। ये क्या बच्चे पानी निकालने के लिए पैदा हुए हैं? हैं? मतलब
कह रहे सेक्स एजुकेशन के बारे में बताने की कोशिश कर रहे थे।
अरे तो इसको बोलो ना, शिलाजीत का प्रचार करना शुरू कर दे। ये Nitish Kumar को बोलो कि कॉन्डम का जितनी भी कंपनी उसका ब्रांड एम्बेसडर बन जाए, रोज डब्बी लेके डब्बी लेके खड़ा हुआ करे, बोला करे कामसूत्र नीतीश भी लगाता है आप भी लगाओ, बोलो ना। अरे सीएम का काम होता है बच्चों को बोलना पढ़ो लिखो आगे बढ़ो, और ये जो तिरंगा है ना इसको चांद पे कैसे ले जाना है दिमाग लगाओ, इसरो में जाओ, पढ़ाई करो। पंचर लगाने के लिए नहीं कहता। बासठ साल से Congress पार्टी ने क्या कहा है, पंचर लगाओ और आबादी आगे बढ़ाओ। क्या
पंचर लगाओ और आबादी आगे बढ़ाओ,
पंचर लगाने से देश चलता है? आपने कभी सुना है हवाई जहाज में पंचर लगता हो? अब टायर बदलने का जमाना है, चार पंचर लगे तो पंचर वाला भी कहता है भैया टायर बदल दो। क्या?
टायर बदलो।
और Congress पार्टी में तो इतने पंचर हो गए, इतने पंचर हो गए बासठ साल में कि Rahul Gandhi तो ये मोटा गोला पंचर निकला। Nitish Kumar कौन पार्टी, जेडीयू का बोलते हैं उसको, जनता दल यूनाइटेड नहीं है, जनता दल चिरकुट है।
जनता दल यूनाइटेड,
साला बैंगन भी कहता है जहां देखी तवा परात वहीं बिताई सारी रात। बैंगन भी कहता है कि भैया ये मेरे से भी खतरनाक आदमी है। आपने कभी देखा है बैंगन खड़ा हुआ हो? ठंड का टाइम है, कुछ और मत समझना। बैंगन को कभी भाई साहब सीधा खड़ा कर पाए हो? Nitish Kumar एक ऐसा व्यक्ति है कि बैंगन से भी खतरनाक है, ना वो इधर का है ना वो उधर का है।
सुशासन कुमार कहते हैं उनके लोग उनको।
सुशासन नहीं है, उसका सुसु निकलना भारी पड़ गया मनीष के आने के बाद। मनीष कश्यप के आने के बाद, मनीष कश्यप के आने के बाद वहां पर एक ऐसा माहौल बन गया है अब कि इनकी इट्टी सिट्टी गुल हो गई है। ये लोग पाँच सौ रुपये
बिहार का अगला मुख्यमंत्री मनीष कश्यप।
ये लोग पाँच सौ रुपये दे के भीड़ लाते हैं, ज़्यादा सीजन हो इलेक्शन का तो हज़ार देते हैं, और ज़्यादा सीजन हो तो पंद्रह सौ देते हैं। मगर मनीष कश्यप की भीड़ ना खरीदी हुई है ना बिकाऊ है। मनीष कश्यप के साथ एक रिक्शे वाला भी है तो एक हवाई जहाज वाला भी है, क्योंकि हमारी मर्जी है। जय श्री राम।
लेकिन कह रहे वही, हाँ,
और दिक्कत यह है कि पत्रकार महोदय, आप तिलक लगाते हो, आप चोटी रखते हो, तो आप गैस, आप तुम्हारे मुंह में शिलाजीत का बांस ठूस दूंगा मैं अभी। Congress पार्टी वाले बनते हो साला, तुम्हारा तीन राज्यों में व्हाइट कमीज वाले मोए मोए। ये दस जनपद से, ये दस जनपद से ये रोज Sonia Gandhi जी के पास जाता है, उनके पैर छूता है और Rahul Gandhi से ये वही है व्हाइट कमीज वाला, यहीं घूम रहा है, देखो ये रहा। और ये वही बंदा है जो दिन में कहता है राम राम, क्या, और रात को कहता है लालू जी ने बकरा बढ़िया बनाया है। ये वही बंदा है। ये नीतीश जैसे बंदे आप करते हुए दिखा दूंगा मैं एक टाइम पे।
प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बनना चाह रहे हैं वो।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
इंडिया अलायंस प्रधानमंत्री का उम्मीदवार घोषित करेगा।
इंडिया अलायंस में 26 के 26 बंदे गांजा पीने के बाद बिल्कुल ठीक बोलते हैं, बिल्कुल मैं समर्थक हूं उनका। Rahul Gandhi जैसा व्यक्ति सदियों सदियों में पैदा होता है। हाँ, Rahul Gandhi is a great person. अरे मेड इन इटली यार, हम लोग इंडियन हैं, हम लोग स्वदेशी हैं। क्या हम लोग तिलक लगाते हैं, चंदन लगाते हैं, शिवलिंग में दूध चढ़ाते हैं, उसको पता ही नहीं होता। एक बार Rahul Gandhi पहले अपने ऊपर दूध चढ़ा लिया, क्योंकि उन्होंने बोला कि दूध चढ़ाओ, वो ये बोलना भूल गया पंडित जी के भैया शिवलिंग में चढ़ाना है, उसको लगा कि पहले खुद नहा लूं अपने आप को। हिंदू सनातनी बनाया नहीं जाता, सनातनी पैदा होता है, पैदा।
शिव भक्त हैं राहुल जी, भारत न्याय यात्रा पर निकल रहे हैं, शिव भक्त है Rahul Gandhi.
क्या? अरे भाई क्यों शिव जी को, शिव जी को क्यों बदनाम कर रहे हो? जो शिव जी का भक्त होता है ना, उसका ढाई किलो का हाथ होता है क्या? और जो हल्का फुल्का भी होता है वो भी ओम नमः शिवाय का जाप करके, जिसको कहते हैं महामृत्युंजय जप, वो तो मुर्दे में भी जान डाल देता है। इनको क्या पता चिकन बर्गर वालों को। और हमारी हनुमान चालीसा में इतनी ताकत है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब। मैं तो कह रहा हूं तुम जाके अगर कब्रिस्तान में भी हनुमान चालीसा पढ़ो तो मुर्दे भी कहेंगे भैया हमें सोने दो, हम जा चुके हैं। क्या? तो मैं अब भी कह रहा हूं, कल भी कहता हूं और परसों भी कहता हूं कि उस पार्टी को कभी सपोर्ट मत करना जिन्होंने Ram Mandir के खिलाफ 24 वकील खड़े करे थे।
चूंकि मंदिर का जिक्र किया तो जो सैम पित्रोदा हैं, राहुल सैम पित्रोदा,
बिल्कुल आएगा। क्या है, हमारे पितर पूजे जाते हैं, अभी सराद आएगा। आप कौन सा पितरोजा बोल रहे हो?
सैम पित्रोदा सत्यनारायण शायद नाम है उनका, नारायण।
सत्य? अरे नाम में भी मिलावट है। Rahul Gandhi का गुरु सत्यनारायण नहीं हो सकता। Rahul Gandhi के गुरु का नाम है तुलसीदास खान।
क्योंकि फिरोज खान का पोता Rahul Gandhi, भाई साहब किसी का काम तो मत खराब करो, वो भी कमाने खाने हैं। वो Instagram वाली जो मुन्नी बदनाम हुई कर रहे हो, वहां तो तुम चुप रहते हो, वहां तो तुम ऐसे देखते हो। देख जो चल रहा है उनका चलने दो, जो चलने दो। हाँ
ये ऐसे ऑडियंस हैं जो बिना देखे बिना समझे कुछ से कुछ बकते रहते हैं। अभी मैंने कुछ किया भी नहीं और इनको समझ नहीं आ रहा है कि बोलना क्या है।
आ रहा है, मेरी बात तो सुनो, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि हर जगह के बाल काले हैं, इधर के वाइट क्यों करा रखे हैं? अब बोलोगे बोलोगे तो सुनोगे। देखो अभी तो इनकी सरकार नहीं तो माइक छीन रहे का।
ये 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 देखो बाल मेरे वाइट हैं, मिर्ची इनको लग रही है, है?
अरे मेरे को मिर्ची लगेगी, तुम अपनी पर्सनैलिटी तो देखो, एक मिनट रुको।
है?
अरे मैं तो रात दिन ग्लूकोज लेके राम प्रभु राम का लेके चल रहा हूँ, तुम अपनी शकल हर कोई ले रहा है क्या? का
अरे राम किसी की बप होती है।
वैक्सीन गलत जगह लगी थी, हिंदू की है।
क्या?
वैक्सीन गलत जगह लगी थी, इसमें से
और ये देखो, ये देखो, ये एजेंडा है, इधर देखो ये एजेंडा, ये देखो एजेंडा, देखो एजेंडा, देखो ये देखो ये एजेंडा है। इसको कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका नहीं है, पूरा बांस है। ये स्टैंड लेके घूम रहे हैं, खुद मीडिया वाले हैं, और अगर कोई धर्म के लिए बोल रहा है तो उसको आकर ये छेड़ रहे हैं।
वो Congress का पीआर है, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर पीआर है वो Congress के, Congress के पीआर है।
ये देखो, ये देखो, ये देखो,
ये बेरोजगार है, बेरोजगार आदमी है ये।
बेरोजगार है, इधर आओ, ओए इधर आ, आ मुन्नी बदनाम हुई, इधर आ, ये ले, ये ले,
इधर
उसको रोजगार नहीं मिला बिहार में, दिल्ली आया।
इधर आइए, इधर आइए। हाँ
ये ये हमें रोजगार देगा। ये Ram Mandir के बाहर जूते चप्पल साफ करता हूँ, दिखा दूंगा इसको। अयोध्या का मंदिर बनने दो। ये वही लोग हैं। अरे ये आके बाइट खराब करने आते हैं। इनको दिक्कत ये है कि आप बात कर रहे हो राम की, आप कर रहे हो श्याम की, अब इससे जाके कहो जाकिर नायक कहेगा तो कहेगा मेरा फूफा है, वही है। पूछो साला, दिक्कत ये आ रही है कि जवानी के टाइम पे भी यहाँ वाले बाल वाइट करा रहे हैं। कहाँ? अभी तो पता नहीं है ये आया कहाँ से है। दस है वही है।
टिकट बनवा दिए थे जल्दी है।
रुक जाओ, ये वही लोग हैं जो सुबह थुकी हुई बिरयानी खाते हैं और शाम को जाकर जी बी पेटीएम पर प्राप्त हुए वाले हैं। वही है ये। थोड़ा सा संवैधानिक पद पे बोल रहा हूँ। ये कैसा आदमी है, देखो माहौल खराब करने वाला है।
चलिए उस उस तरफ से इस तरफ वापस आते हैं।
हाँ आ गए, अयोध्या आ गए,
सैम सैम पित्रोदा कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी मंदिर मंदिर घूम रहे हैं, इससे क्या मॉडर्न इंडिया बनेगा? उनको बड़ी घबराहट हो रही है।
बिल्कुल सही कह रहे हो। अगर सुनो, मैं बात बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। अगर सत्तावन इस्लामिक कंट्री आज से सौ साल पहले लगभग बीस के आसपास थी, कितनी? पढ़ लेना इतिहास, और जितने पढ़े लिखे योद्धा बनते हैं एमबीए वाले, उनको लाके खड़ा करो।
धर्म के नाम पर सत्तावन बने हैं। क्या मेरे को सत्तावन मुस्लिम कंट्री में पूर्ण रूप से उस मुस्लिम धर्म को छोड़ के नागरिक दिखाओ।
धर्म के नाम पे
ना तो वो खुल के पूजा कर सकता है, ना वो चर्च में जाकर मोमबत्ती जला सकता है। और अफगानिस्तान में हमारे सिख भाइयों के साथ क्या हुआ था ये आप सबको पता है, मैं नहीं बता रहा हूँ।
सबको पता है।
वो क्लियर कहते हैं कि यहाँ रहोगे तो शरीयत माननी पड़ेगी। क्या हम तो नहीं कह रहे कि हिंदू राष्ट्र सनातन राष्ट्र, भैया पहले तो हिंदू राष्ट्र नहीं सनातन राष्ट्र बोलेंगे हम तो।
शरीयत माननी पड़ेगी,
ये लोग मजाक बनाते हैं चिरकुट। सनातन राष्ट्र बनेगा, हिंदू तो हमारे ऊपर नाम थोपा गया है, हम सनातन ही है। हर जगह नाम लिखा सनातन धर्म जिंदाबाद था, जिंदाबाद है। मगर मैं एक बात बोल रहा हूँ, जब सत्तावन इस्लामिक कंट्री मौलाना चला सकते हैं तो भैया अच्छा लगा तो जय श्री राम बोल देना। मेरा yogiadityanath हिंदुस्तान चला सकता है, मेरा yogiadityanath हिंदुस्तान और बाबा चला सकते हैं। एक तरफ विष्णु है, देखे राजस्थान वाले का क्या नाम है, भजन, और मध्य प्रदेश वाले का भजन मोहन विष्णु। कुछ लोग किलस गए, उनको बवासीर हो गई है। आप नाम देखो, भजन मोहन, भैया इसको शॉर्ट्स में डालना, ये मत काटना एडिटर साहब, तुम्हारे को कसम होगी नहीं तो बवासीर हो जाएगी। किलसाना है लोगों को। आपको नहीं लग रहा कि ये कुछ पहले से ही तय था?
यही तो वो कह रहे हैं कि मोदी जी चुनाव जीतने के लिए धर्म का सहारा ले रहे हैं, राम का सहारा ले रहे सहारा ले रहे हैं, उनके पास कोई काम नहीं है दिखाने को।
एक बार मेरे से ये कह दो कि फोन करते किसी के घर में जन्म होता है तो कहते हैं राम राम बाबूजी, लड़का हुआ है, लक्ष्मी आई है, कृष्ण आया है, बोलते हो ना, जियो तो राम और मरो तो राम। अरे ये सैकड़ों लोगों के भी अंतिम यात्रा में बोला जाता है राम का नाम सत्य है, और जिसने बोला सत्य है उसी का गथ्य है। ये मैंने नहीं बनाया है। और जो लोग कहते हैं राम कल्पना है, उनसे ये पूछो कि राम जी का जो जन्म उत्सव है उसकी छुट्टी कब से लगी है? अब भी लोग कह रहे हैं राम कल्पना है। और मैं सच बता दूं, उनकी खुद की कल्पना नहीं मिल रही है। क्या?
उनकी खुद की कल्पना नहीं।
हाँ, वो ठंड में खुद जाते हैं, रेड लाइट में खड़े होते हैं। मैं जानता हूं उनको, मैं देखता हूं, वीडियो बनाता हूं, निकल जाता हूं सीधा। राम हमारा आराध्य था, आराध्य है, और जब तक राम के कहे पे चल रहे हैं तब तक तो ठीक है।
आराध्य रहेगा,
जिस दिन परशुराम का रूप अपना लिया हम लोगों ने, ओए होए, टपा टप टपा टप टपा टप, क्योंकि हम संविधान में बंधे हुए हैं।
बस हो गई बेड़ा पार।
पत्रकार, मैं तो आपकी आंखों में भी वो आग और अंगारा देख रहा हूं कि आपके हाथ भी बंधे हुए हैं। नहीं तो जिस टाइम पे आपके आगे, भाई साहब इस पत्रकार के लिए तालियां बजा दो, इसको तो मैं भी पसंद करता हूँ, एक बार दिल से बजा दो। ये वही बंदा है जो एक मौलाना था, उनसे जाके पूछा मस्जिद के बाहर कि सऊदी वाले भी राम राम कर रहे हैं, तो उन्होंने बोला सऊदी की माँ का टू टू टू। नहीं, मैंने नहीं बोला भाई, वो बोला बोलाना नहीं, मैंने नहीं बोला भैया, मैंने नहीं बोला। आप थे वहीं पे, याद है? ये वही पत्रकार है जो राजस्थान में गया और इसने पूरा Congress को एक्सपोज करा। और ये वही पत्रकार है जिसने लाल किले के सामने चार लोगों को भगाया, एक की तो चप्पल भी वहीं रह गई थी, मैंने सुना है।
पता क्यों? क्योंकि उसने बोला कि ये जो लाल किला है ये हमारे बाप दादा ने बनाया है। आपने बिल्कुल ठीक जवाब दिया। ये बाबर, औरंगजेब, अकबर, हुमायूं, कुर्ता पजामा फटा हुआ, हम इन्हें कहा जाने भाई? हम जानते हैं औरंगजेब वगैरह को छोड़ो, गुरु नानक देव, गुरु गोविंद सिंह, शिवाजी राव, छत्रपति शिवाजी, महाराणा प्रताप, अरे हम उनको जानते हैं क्या। और ज्यादा पचर पचर मत करो, बाला साहब ठाकरे को भी फॉलो करते हैं हम क्या।
भगत सिंह को भी फॉलो करते हैं।
मगर हम एक ही बात बोल रहे हैं कि हमारे को सीधे रास्ते में चलने दो मोदी जी वाले, हमें Yogi जी वाला मत बनाओ प्रोटोकॉल, नहीं तो यही हो जाएगा आला रे आला, बाला साहब ठाकरे का चेले आला।
वही बात
क्या? क्योंकि बाला साहब ठाकरे ने एक ही बात बोली थी कि Ram Mandir में हमारा हाथ नहीं है, पैर भी था, Ram Mandir बनेगा। और Ram Mandir हमारे राम आराध्य थे, आराध्य है, और वहां लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा और अभी से मिलना शुरू हो गया है। और अगर यकीन नहीं आ रहा है तो नाम पूछना शुरू कर दो ऑटो वाले से, वो कयूम और मोहम्मद मिल जाएगा। मगर आप ऑटो वाले से पूछ के नहीं बैठोगे। होटल बन रहे हैं, नॉनवेज को छोड़ के वहां पर सब चीज़ खाने को मिलेगी, ये अंडा, मुर्गा, बकरा ये सब नहीं मिलेगा। क्योंकि उसको मैं तो क्लियर कह रहा हूँ, उसको अयोध्या बोलने के बजाय श्री अयोध्या धाम बोलना शुरू कर दो। अब इज्जत दो,
हालांकि स्टेशन का नाम तो चेंज हो गया ना, स्टेशन का नाम चेंज हो गया, नाम जंक्शन हो गया।
श्री बोलो श्री। क्या? क्योंकि हमारे प्रभु आराध्य है भाई, हमारी मर्जी।
अच्छा, वही जिन बाला साहब ठाकरे की आप बात कर रहे थे, उनके पुत्र की जो शिवसेना है, वो लोग कह रहे हैं कि भाजपा, वो भाजपा वाले जो हैं वो राम को हाईजैक कर रहे हैं।
वो सोनिया सेना है। ये कौन कह रहा है?
उद्धव ठाकरे का
आपने उनका मुंह चेक नहीं करा था उस टाइम पे, आपको चेक करना चाहिए था। उन लोगों ने लगा रखी थी चार बोतल वोट का काम मेरा रोज का। अरे राम को कोई हाईजैक कर सकता है? जिस दिन राम ने हाईजैक कर लिया या महाकाल का तीसरा नेत्र खुल गया ना, अभी यूक्रेन का हाल देखा है, हमास का देखा है क्या? इजराइल जो है ना, इजराइल, इजराइल भी कहता है जय श्री राम। क्या? और अगर किसी को लगता है कि हमारे देश में Ram Mandir ही बन रहा है तो उसको बोलो कि किताब पढ़, किताब पढ़। जितनी जगह मंदिर को दी है उतनी ही जगह जाके मस्जिद को दी है, जाके देख ले वहाँ भव्य मस्जिद भी बन रही है। मगर हमने मस्जिद का विरोध नहीं करा। मगर जो लोग Ram Mandir का विरोध कर रहे हैं उनको क्लियर बता रहा हूँ, अगर मंदिर की दीवार और ईंट तो छोड़ो, पायदान को भी हाथ लगा दिया। क्या पायदान समझते हो? जहाँ हम लोग ऐसे पैर रख के ऐसे करते हैं, अरे नीचे करके दिखाना कैमरामैन, ऐसे करके ऐसे पैर रखते हैं, अगर वो पायदान भी छू दिया ना, ज़्यादा महंगा नहीं आता है। हम राम भक्त चाहेंगे ना तो वहाँ पर करोड़ों अरबों रुपए दान कर चुके हैं। क्या? हाँ, हमारी मर्जी, हमारा पैसा है, वो किसी के बाप का नहीं है Ram Mandir. क्या पायदान को भी अगर हाथ लगा दिया ना तो माई कसम कह रहा हूँ, रियलिटी में बता रहा हूँ, परशुराम का रूप धारण कर लूंगा फिर।